हेलो दोस्तों, time Speed और distance के इस तीसरे video में हम दो ट्रेन्स की बात करेंगे, रिलेटिव Speed के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से प्रश्नों को कम समय में किया जा सकता है। अगर आपने पुराने दो video नहीं देखे हैं तो पहले आप उनको देखें जिनका लिंक कार्ड पर है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब करें। देखिए, अगर हम बात करें दो ट्रेन्स की, तो दो ट्रेन्स हो या दो मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हो, कोई भी दो चीजें अगर चलेंगी तो वहां वहां पर हमेशा रिलेटिव Speed का कॉन्सेप्ट काम आएगा, सापेक्षिक गति। इसे हम एक प्रश्न की हेल्प से समझते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। सामने आपके एक प्रश्न है जो कंटिन्यूएशन में चौथा प्रश्न है इस चैप्टर का। दो ट्रेनें जिनमें से प्रत्येक की लंबाई 200 मीटर है और चाल 54 और 36 किलोमीटर प्रति घंटा है, विपरीत दिशा में चल रही हैं, कितने समय में एक दूसरे को पार करेंगी? दो ट्रेन्स में बहुत सारी बातें हो सकती हैं। सबसे पहली बात यहां से शुरू करेंगे। आप देखिए, दो ट्रेनें हैं और दो ट्रेनों में बात करूं, ये मेरे पास में ट्रेन वन, मैं इसको ट्रेन ए बोल सकता हूं, ये है मेरे पास में ट्रेन बी, ये दूसरी ट्रेन है मेरे पास में, और यहां पर जो पहली ट्रेन है उसकी लंबाई 200 मीटर है, दूसरी ट्रेन की भी लंबाई 200 मीटर है। दोनों ट्रेन्स की Speed 54 किलोमीटर पर आवर और 36 किलोमीटर पर आवर है। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए वो टाइम जिसमें ये ट्रेन्स एक दूसरे को पार कर पाए। आपको कहा जा रहा है कि ये ट्रेनें चल रही हैं विपरीत दिशा में, अपोजिट डायरेक्शंस में। दोनों ट्रेन्स गतिमान हैं। आप देखिए, सबसे पहले तो यहां पर लंबाई मीटर में है जबकि Speed किलोमीटर पर आवर में है। मैंने पहले भी कई बार कहा कि लंबाई लीडर है, लंबाई के हिसाब से Speed और टाइम होना चाहिए। तो सबसे पहला काम हम इसे चेंज करेंगे। ये 18 का 3 टाइम्स है तो 5 का 3 टाइम्स 15 मीटर पर सेकंड, ये 18 का 2 टाइम्स है तो 10 मीटर पर सेकंड। क्या ये 37 नहीं हो सकता? हाँ हो सकता है। अगर 37 हुआ तो फिर 18 का 2 टाइम्स है ही नहीं, कोई बात नहीं, उस केस में हम मल्टीप्लाई करेंगे 5 बाई 18। लेकिन अभी हम बेसिक कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं तो हमें डेटा ऐसा रखना चाहिए ताकि कंफ्यूजन ना हो। एक बार कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो, डेटा को हम बाद में देखेंगे। देखो, इसको कितने टाइम में पार करेंगे, इसके लिए एक बार एक बार मैं चाहता हूं कि हम रिलेटिव Speed, रिलेटिव Speed का मतलब है सापेक्षिक गति। दुनिया की कोई भी दो चीजें गतिमान होंगी तो सापेक्षिक गति का कॉन्सेप्ट काम करेगा। हम एक बार उसको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। देखिए, कोई भी अगर दो चीजें एक दूसरे को पार कर रही है तो क्या क्या हो सकता है? कोई भी दो चीजें, ट्रेन को भूल जाइए, दो पर्सन्स भी हो सकते हैं, दो बसेस हो सकती हैं, दो कार हो सकते हैं, कुछ भी दो चीज हो सकती है। या तो दो चीजें अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगी या दो चीजें सेम डायरेक्शन में चलेंगी। इनको लेकर हम थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। देखिए, मान लीजिएगा ये जयपुर और ये दिल्ली, इन दोनों के बीच में 250 किलोमीटर का गैप है, distance है। यहां पर जयपुर पर ट्रेन ए स्टार्ट होती है 30 किलोमीटर पर आवर से, किधर जाती है ये? ये जाती है दिल्ली की तरफ। और यहां पर ट्रेन बी है जिसकी Speed है 20 किलोमीटर पर आवर और ये जाती है किस तरफ? देखिए, जयपुर की तरफ। और हमसे ये पूछा गया कि ये दोनों ट्रेनें कितने बजे या कितने समय बाद, कितने घंटों में एक दूसरे को पार करेंगी। देखिए, ये दोनों ट्रेन एक दूसरे की तरफ जा रही हैं। आप देखिए, एक टाइमिंग और मान लेते हैं, हम मान लेते हैं कि ये जयपुर और दिल्ली से रवाना होती है सुबह के पांच बजे। पांच बज रहे हैं, फाइव ए एम इसका जयपुर में और इसका फाइव ए एम दिल्ली में। दो मिनट दीजिएगा, हम इसको एक बार एलोबरेट करते हैं कंसेप्चुअली, बिल्कुल माइन्यूटली लाइव देखते हैं कैसे चल रही है। मैं आपको यह विश्वास दिला सकता हूं मेरे 20 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस से कि कम से कम 70-80% क्वेश्चंस ऐसे एग्जाम में होते ही हैं जिनमें या तो रिटन वर्क नहीं होता या बहुत ही कम होता है। लेकिन उसके लिए यह जरूरी होगा कि हम यहां पर बारीकी से हर चीज को सीखें। देखो, एक बात बताइए, छह बजे क्या होगा? छह बजे ये ट्रेन ए जयपुर से कितना दूर होगी? जयपुर से ये होगी 30 किलोमीटर। एक और बात, कोई भी दो चीजें, दो ट्रेन, दो बस, दो इंसान, कोई भी दो चीजें कब मिलती है? कोई भी दो चीजें तब मिलती हैं जब दोनों के बीच का गैप जीरो हो जाए, शून्य हो जाए। हमें यही देखना है। छह बजे जो ट्रेन दिल्ली से चली थी, पांच बजे चली थी, एक घंटे में वो दिल्ली से चलेगी 20 किलोमीटर। आप नोटिस कीजिएगा, जयपुर और दिल्ली के बीच में 250 किलोमीटर का गैप था। क्या मैं ये बोल सकता हूं इन दोनों ट्रेन्स के बीच में पांच बजे 250 किलोमीटर का गैप था? छह बजे क्या हुआ? छह बजे इसने 30 कवर किया, इसने 20 कवर किया। मैं बोलूंगा ये गैप 30 प्लस 20 यानी कि 200 किलोमीटर रह गया।
एक घंटे में गैप कितना कवर हुआ? 50, 30 इधर 20 उधर। एक और घंटे की बात करूं मैं, मान लीजिए कि 6 नहीं 7 बजे की बात है, तो 7 बजे क्या होगा? ये चलेगी 30 और ये चलेगी कितना बताइए? 20। 5 बजे जो समय है वहां गैप है 250 किलोमीटर का गैप, जबकि 6 बजे वही गैप है 200 किलोमीटर का। 7 बजे की मैं बात करूं तो देखिए 7 बजे 30 और 20 फिर और कवर हुआ, गैप कितना रह गया? 150। अगर मैं बात करूं एक और घंटा तो ये चलेगी 30 किलोमीटर एक घंटे में, ये चलेगी 20 किलोमीटर एक घंटे में, और ये गैप और 50 कवर होगा, गैप कितना रह जाएगा? 100। एक और घंटे की मैं बात करूं तो हम चलेंगे एक घंटे में और 30 किलोमीटर या एक घंटे में और 20 किलोमीटर, और गैप कितना रह जाएगा? 50। यानी कि 9 बजे के टाइम में दोनों के बीच गैप कितना बताइए? 50 किलोमीटर। अब एक घंटा, सिर्फ एक घंटा और चलना है तो ये चलेगी 30, ये चलेगी 20 और इन दोनों का क्रॉसिंग हो जाएगा। यानी कि 10 बजे ये दोनों ट्रेन्स एक दूसरे को क्रॉस करेंगी। और मैंने कहा कोई भी दो चीज कब मिलती हैं? वो तब मिलती हैं जब दोनों के बीच गैप जीरो रह जाए। मैं इतना जोर क्यों दे रहा हूं इस बात पर? क्योंकि यहां अगर कुछ कमी रह गई तो बहुत अच्छे प्रश्नों में स्टूडेंट्स समझ ही नहीं पाते कि एग्जामिनर क्या लैंग्वेज यूज कर रहा है। देखिए, कोई भी दो चीज हो, अगर दो चीजें आपस में विपरीत दिशा में अपोजिट डायरेक्शंस में चलती हैं तो स्पीड्स को क्यों जोड़ते हैं? स्पीड्स को इसलिए जोड़ते हैं क्योंकि दोनों चीजें एक दूसरे को कॉपरेट कर रही हैं। एक स्टूडेंट इधर है, एक टीचर इधर है। टीचर स्टूडेंट की कॉपी चेक करना चाहता है। तीन तरह से काम हो सकता है। क्या टीचर जाए स्टूडेंट तक तो पूरी जर्नी उसे खुद को करनी पड़ेगी, या स्टूडेंट जाए टीचर तक तो भी उसे पूरी करनी पड़ेगी। ये दोनों चाहते हैं कि कॉपी मिनिमम टाइम में चेक हो, जल्दी से जल्दी, इनको कॉपी चेक करने से मतलब है। तो क्या होगा, इधर से स्टूडेंट चलेगा, इधर से टीचर चलेगा, और कहीं ना कहीं रास्ते में ये मिलकर के कॉपी चेक हो सकती है। यानी कि जो रास्ता पहले अकेले टीचर या अकेले स्टूडेंट तय कर रहा था, अब वही रास्ता ये दोनों मिलकर तय कर रहे हैं। इसीलिए रिलेटिव स्पीड, चाहे कोई भी दो चीज उल्टी दिशा में चलें, एक दूसरे को कॉपरेट करती है और प्रभावी गति, जो सापेक्षिक गति है, वो जुड़ जाती है। और आप समझिए, काम गति जितनी ज्यादा होगी टाइम उतना कम लगेगा। याद कीजिएगा पिछले वीडियो हमने डिस्कस किया था कि अगर distance कांस्टेंट है, distance तो बराबर है ना, पहले टीचर ने तय की फिर स्टूडेंट ने, अब दोनों मिलकर तय कर रहे हैं, distance वही है लेकिन इफेक्टिव, लेकिन प्रभावी गति, रिलेटिव स्पीड बढ़ गई, स्पीड बढ़ गई तो टाइम को क्या करना पड़ेगा, कम होना पड़ेगा। अगर मैं बात करूं आपसे इस कंसेप्ट को लेकर कि काम उल्टा भी हो सकता है। काम कैसे हो सकता है? देखो कि यहां पर मैं आपसे बात करूं कि दोनों चीजें उल्टी दिशा में चल रही हैं, दोनों चीजें सीधी दिशा में भी चल सकती हैं। जैसे एक और छोटा सा एग्जांपल लेते हैं हम, उसके बाद देखो मान लीजिएगा सुबह के पांच बजे ये स्टेशन ए है, ये स्टेशन बी है। सुबह के कितने बजे हैं? पांच। स्टेशन बी पर चोरी हो गई, चोर यहां पर है, अलार्म बजा, और ये जो स्टेशन ए है यहां पर पुलिस स्टेशन है, इनको तुरंत मालूम चला कि चोरी हो गई, बिल्कुल सेम पांच बजे। लेकिन पुलिस और चोर के बीच का जो फासला है वो पांच किलोमीटर का है, फाइव किलोमीटर्स। अब ध्यान दीजिएगा, पुरानी बात हम एक एग्जांपल से और समझेंगे और इसी कंसेप्ट में हम एक नई चीज और सीखेंगे। ध्यान दीजिएगा, सुबह पांच बजे पुलिस को मालूम चला कि चोरी हो गई है। जनरली क्या होता है, चोर आगे आगे पुलिस पीछे पीछे। पुलिस चोर को कब पकड़ेगी? पुलिस चोर को तब पकड़ेगी जब दोनों के बीच का फासला घटकर जीरो हो जाए, शून्य हो जाए। अभी फासला कितना है? पांच किलोमीटर। एक बात बताइए, जनरली क्या होता है? जनरली यह होता है कि चोर और पुलिस एक ही दिशा में दौड़ते हैं, चोर आगे आगे पुलिस पीछे पीछे। एक बार देखिएगा लाइव, पुलिस को मालूम चला कि चोर दौड़ रहे हैं दो किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से, टू किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। अगर मैं बात करूं यहां पर, पुलिस अगर स्पीड अपनी ज्यादा नहीं रखेगी तो इसे पार करना संभव नहीं है, पकड़ना संभव नहीं है। दोनों की डायरेक्शन बिल्कुल सेम है, they are running in the same direction. अगर मैं यहां देखूं तो आप ध्यान दीजिएगा, पांच बज रहे, छह बजे क्या होगा? लाइव देखिए, छह बजे यह होगा कि चोर यहां से स्टेशन बी से चलेंगे कितना किलोमीटर बताइए? दो किलोमीटर, क्योंकि इनकी गति है दो किलोमीटर प्रति घंटा। एक घंटे पुलिस क्या कर रही है? पुलिस भी तो दौड़ ही रही है। पुलिस जा रही है स्टेशन ए से बी की तरफ, कितना चली? तीन किलोमीटर। क्यों? क्योंकि एक घंटे में इनकी स्पीड है तीन किलोमीटर। गैप शुरू में कितना था? पांच। उस पांच में से पुलिस ने कितना कवर किया? तीन। बचा कितना? दो। लेकिन चोर उनका वेलकम के लिए इंतजार थोड़ी कर रहे हैं, वो भी दौड़ रहे हैं। उन्होंने एक्स्ट्रा कितना कवर किया? दो। अभी छह बजे, फिर मैं वही बात करूंगा, पांच बजे दोनों के बीच का गैप कितना था? पांच किलोमीटर। लेकिन छह बजे वही गैप कितना रह गया? चार किलोमीटर। ये जो गैप कम हुआ एक, यही रिलेटिव Speed है, यही सापेक्षिक गति है। इस बार दोनों चोर और पुलिस एक दूसरे को कॉपरेट नहीं कर रहे हैं, दोनों की चलने की दिशा बिल्कुल सेम है। अब देखिए, मुझे एक बात बताइए, अगर चोरों की रफ्तार दो किलोमीटर प्रति घंटा हो और पुलिस की भी दो किलोमीटर प्रति घंटा हो तो क्या होगा? ये जीवन भर दौड़ते रहेंगे, कभी भी पुलिस चोर को पकड़ ही नहीं सकेगी। अगर ऐसा हो कि पुलिस की रफ्तार तीन किलोमीटर प्रति घंटा है और चोर की चार किलोमीटर प्रति घंटा हो तो, तो क्या होगा? तो दोनों के बीच का फासला और बढ़ता चला जाएगा। तो दो बातें तय हैं कि अगर एक पर्सन दूसरे को या यहां पर पुलिस चोर को पकड़ना चाहती है तो पुलिस की गति चोरों की गति से ज्यादा होनी ही पड़ेगी। पुलिस तीन, चोर दो, तीन में से दो को बराबर कर दिया गया। जितना एक्स्ट्रा पुलिस की Speed है वही उनकी रिलेटिव Speed है। एक बार इस एग्जांपल को हम लाइव आगे बढ़ाते हैं। देखो सात बजे क्या होगा, ये छह बज रहे हैं और पुलिस और चोर के बीच का फासला कितना है? चार किलोमीटर। कितने बज रहे हैं? छह। एक घंटा और इनको दौड़ाते हैं। सात बजे क्या होगा? सात बजे चार में से तीन कवर कर लेगी पुलिस, क्योंकि पुलिस तो एक घंटे में तीन चलती है। तो सात बजे यहां पर पुलिस है, चार में से तीन कवर हो गया, बचा कितना? एक किलोमीटर। लेकिन उसी एक घंटे में चोर कितना चलेंगे? दो किलोमीटर। तो ये दो किलोमीटर बढ़ जाएगा। तो अगर मैं बात करूं सात बजे, तो इन दोनों के बीच का गैप कितना हो गया बताइए? तीन किलोमीटर। सात बजे कितना गैप हो गया बताइए? तीन किलोमीटर। एक घंटा अगर हम और चलाएं, सात से आठ, पुलिस कितना चलेगी? तीन किलोमीटर। तो पुलिस यहां से चलेगी पूरा पूरा तीन किलोमीटर, लेकिन चोर भी कितना चलेंगे? दो किलोमीटर। तो मैं बात करूं यहां पर जो एक घंटा एक्स्ट्रा हमने चलाया सात से आठ बजे का टाइम, उसमें गैप कितना रह गया बताइए? दो किलोमीटर। अभी पुलिस और चोर के बीच का फासला दो किलोमीटर है। अगर मैं एक घंटा और चलाऊं, आप दिमाग से देखिए एक बार, एक घंटा और चलाऊं तो पुलिस कितना चलेगी? तीन, और चोर कितना? दो। चोर यहां पर है, ये दो आगे जाएंगे, पुलिस यहां से जाएगी तीन, तो यहां से चोर हो गए चार और पुलिस ने तीन कवर किया, तो एक घंटे बाद दोनों के बीच का फासला जाएगा एक किलोमीटर। अब अगले घंटे में चोर चलेगा दो किलोमीटर, पुलिस चलेगी तीन किलोमीटर और पुलिस चोर को पकड़ लेगी। लेकिन क्या हम एग्जाम में ऐसा सब कुछ कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं, ये प्रैक्टिकल नहीं है। ये सिर्फ आपके कॉन्सेप्ट्स को समझाने का तरीका है। हम एक फॉर्मूला यहां पर बनाएंगे, उस फॉर्मूले को लेकर बात करेंगे कैसे काम होना चाहिए। देखिए, अगर मैं बात करूं गलती से बाई चांस पांच बजे जो पुलिस चली थी इस तरफ चोरों को पकड़ने के लिए, और गलती से चोर रास्ता भटक जाते और इधर आगे जाने की जगह उल्टी दिशा में चले आते बाई चांस, तो इनका मिलन एक घंटे में हो जाता, क्योंकि अब जो इनकी रिलेटिव Speed है, अब ये दोनों एक दूसरे को कोऑपरेट कर रहे हैं। अगर दो चीजें विपरीत दिशा में चलेंगी तो काम जल्दी होगा, क्योंकि दूरी तो वही है। दो लोग जब अपने बीच में जीरो गैप बना दें तब मिल जाते हैं। अपोजिट डायरेक्शन का मतलब है दोनों कोऑपरेट कर रहे हैं, और सीधी डायरेक्शन का मतलब है क्या कि दोनों एक दूसरे को कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, बल्कि आगे वाला पीछे वाले को बात करें कि आ, उसके लिए बर्डन को बढ़ा रहा है। time and distance के ज्यादातर प्रश्नों में रिलेटिव Speed का कॉन्सेप्ट हमें पता होना ही चाहिए। देखिए एक और छोटी सी चीज अगर हम देखें, आप लाइफ में बहुत बार ऐसा देखा होगा ट्रेन्स में सफर के दौरान कि जब दो ट्रेन्स अपोजिट डायरेक्शंस में चल रही हैं, एक ट्रेन में आप यात्रा कर रहे हैं, आपके पैरेलल ट्रैक पर एक दूसरी ट्रेन और है, जब दोनों क्रॉस करती हैं अपोजिट डायरेक्शंस में तो आप नोटिस कीजिए क्रॉसिंग बहुत जल्दी होता है। जबकि अगर दोनों ट्रेन सेम डायरेक्शंस में है, एक ट्रेन में आप हैं, दूसरी ट्रेन उसको ओवरटेक करती है, तो कंपेरेटिवली टाइम ज्यादा लगता है। सेम यही चीज हम देखते हैं रोड पर भी, क्योंकि ये नियम सारे मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन पर लागू होता है। एक बस में हम सफर कर रहे हैं, एक बस सामने से आ रही है, दोनों बसें एक दूसरे को बहुत जल्दी क्रॉस करती हैं, जबकि अगर एक बस को दूसरी बस ओवरटेक करना चाहे तो टाइम ज्यादा लगता है। उम्मीद है आप मेरी बात समझ पा रहे हैं। सेम दिशा में वो कोऑपरेट नहीं कर रही हैं, जबकि अपोजिट डायरेक्शंस में उनकी Speed ज्यादा होने की वजह से काम जल्दी होता है। अब हम इसको फॉर्मूले के रूप में देखते हैं। मैंने आपको बताया दो ट्रेन्स में, तो यहां पर हमारा नोट बनता है किस तरह से, दो ट्रेन्स द्वारा एक दूसरे को क्रॉस करने में लगा टाइम। अगर मैं बात करूं टाइम की तो दो मामले रहेंगे। पहला मामला क्या रहेगा, जब दोनों अपोजिट डायरेक्शंस में हैं। आप बिल्कुल रूट की बात कीजिए, बेसिक की बात कीजिए। टाइम के लिए मैंने आपको क्या बोला, टाइम के लिए मैंने आपको बोला distance अपॉन Speed. तो यहां पर टाइम, किसका टाइम, दोनों ट्रेनों को एक दूसरे को पार करने में लगा समय। उस समय के लिए आपको कितनी दूरी चाहिए, दोनों ट्रेनों की लंबाइयों का योग। अगर मैं बात करूं तो मैं कहूंगा सम ऑफ द लेंथ्स, लंबाइयों का योग। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके बारे में हम काफी देर से डिस्कस कर रहे हैं, टाइम पता है, distance पता है, अब चाहिए Speed. याद रखिएगा जितनी भी जैसे भी प्रश्नों में दो चीजें गतिमान हो वहां पर आप Speed भूल जाइए। Speed को हम क्या बोलेंगे, रिलेटिव Speed, यानी कि सापेक्षिक गति।
और यहां मैं आपको कहना चाहता हूं कि जो रिलेटिव स्पीड है वो क्या होगा? चालों का योग, सम ऑफ द स्पीड्स। अगर यही बात मैं आपसे बात करूं, सेम काम समय मुझे चाहिए तब जब दोनों ट्रेन्स सेम डायरेक्शन में चल रही हो, तो आप ध्यान दीजिएगा फॉर्मूला मेरा सेम बना रहेगा एज इट इज। यहां मुझे दोनों ट्रेनों की लंबाइयों का योग ही चाहिए सेम, और वही मुझे रिलेटिव स्पीड भी चाहिए। लेकिन इस बार क्या होगा, मैं बात करूंगा चालों का अंतर, डिफरेंस बिटवीन द स्पीड्स। मैंने आपको पहले भी कहा कोई भी दो चीजें हो उनकी लंबाइयां कभी भी घटती नहीं है, लंबाइयां इग्नोर भी नहीं होती, बहुत एक्सेप्शन केस को छोड़कर सभी जगहों पर लंबाइयों को हमेशा जोड़कर चलना चाहिए। अब देखिए हम अपने अपने प्रश्न पर, देखो ये प्रश्न दो ट्रेन्स जिनमें से प्रत्येक की लंबाई 200 मीटर है और दोनों अपोजिट डायरेक्शंस में चल रही हैं, तो दोनों एक दूसरे को कितने टाइम में पार करेंगी। अब बेसिक को कभी भी मत छोड़िए, टाइम टाइम निकालना है मतलब डिस्टेंस, कौन सी डिस्टेंस जिससे ये ट्रेन एक दूसरे को पार कर ले। लंबाई हमेशा जुड़ती है, लंबाई कितनी होगी 200 प्लस 200 यानी कि 400 मीटर। स्पीड्स की बात करूंगा, कौन सी डायरेक्शन है, अपोजिट डायरेक्शन। अपोजिट डायरेक्शन दो चीजें हैं, स्पीड या रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड उल्टी दिशा है, चालें जुड़ेंगी घटेंगी हमेशा जुड़ेंगी, जोड़ दीजिएगा। और आपको मालूम है 15 प्लस 10 कितना होता है 25, यानी आप 400 में 25 से डिवाइड कीजिए तो आपको 16 सेकंड्स का टाइम लगेगा, यानी 16 सेकंड्स में ये ट्रेन्स एक दूसरे को पार कर पाएंगी। अगर मैं यहां पर आपसे थोड़ा और बातचीत करूं, मान लीजिए यही दो ट्रेन्स हैं लेकिन इनकी लंबाइयां अलग अलग हैं। सपोज एक ट्रेन की लंबाई है 300 मीटर, दूसरी की लंबाई है 400 मीटर। यहां पर मान लीजिए इसका स्पीड है 108 किलोमीटर पर आवर, इसका स्पीड है 72 किलोमीटर पर आवर। यह नया क्वेश्चन है समझाने के लिए। दोनों एक दूसरे को क्रॉस करना चाहती हैं और डायरेक्शन कौन सी बता रहे हैं अपन, अपोजिट। क्या होने वाला है, दोनों ट्रेनों की लंबाइयों को जोड़ना ही जोड़ना है हमेशा। 300 प्लस 400 कितना हुआ, 700। स्पीड कौन सी, रिलेटिव स्पीड, लंबाइयां मीटर में है, स्पीड किलोमीटर पर आवर में, आपको चेंज करना पड़ेगा। ये 18 6 है तो मुझे 5 का 6 गुना यानी कि 30 मीटर पर सेकंड।
और ये 18 का चार गुना है यानी 5 का चार गुना यानी कि 20 मीटर पर सेकंड, तो 30 प्लस 20 यानी कि 50 में डिवाइड करूंगा तो आपको टाइम कितना लगना चाहिए बताइए, 14 seconds of time will be taken. अगर आपको कुछ भी ना कहा जाए तो आपको हमेशा यह मानना चाहिए कि दोनों ट्रेन्स के बीच में कोई गैप नहीं है। अगर गैप हुआ तो जैसे मान लीजिए एक ट्रेन है जिसकी लंबाई है 400 मीटर, दूसरी ट्रेन है जिसकी लंबाई है 500 मीटर, और आपसे कहा गया कि दोनों ट्रेन के बीच में 100 मीटर का फासला है, दोनों ट्रेन की स्पीड है मान लीजिए 54 और 36, कितने टाइम में एक दूसरे को पार करेंगे? ये मैंने कहा 400 मीटर, ये मैंने कहा 500 मीटर, 400 प्लस 500 900 मीटर, बीच का फासला 100 मीटर, यानी हमारी टोटल लेंथ हुई 1000 मीटर। स्पीड की बात करूं तो ये 36, ये 54, 36 18 का दो गुना यानी कि 10 मीटर पर सेकंड, <clears throat> 54 18 का तीन गुना यानी 15, 10 प्लस 15 25, सीधा 25 से डिवाइड कीजिए किसको, 1000 को, तो आपको 40 सेकंड्स मिलेंगे, यानी कि 40 सेकंड्स में ये ट्रेन्स एक दूसरे को पार कर पाएंगी। इसी में एक नया केस बनता है तब जब ये ट्रेन्स अपोजिट डायरेक्शंस में नहीं बल्कि दोनों सेम डायरेक्शंस में काम करती हैं, तो क्या हो सकता है जरा ध्यान दीजिएगा एक नए प्रश्न के साथ। यहां पर दो ट्रेन्स हैं जिनमें से प्रत्येक की लंबाई 300 मीटर है, उनकी स्पीड्स 108 और 36 किलोमीटर पर आवर है। इस बार दोनों का डायरेक्शन बिल्कुल सेम है, तो दोनों कितने टाइम में एक दूसरे को पार करेंगे? देखिए मैं वापस आपसे बात करूं, यह हमारे पास पहली ट्रेन है, लंबाई 300 मीटर, दूसरी ट्रेन की भी लंबाई 300 मीटर ही है। स्पीड्स हमारे पास क्या है? स्पीड से 108 किलोमीटर पर आवर और 36 किलोमीटर पर आवर। सबसे पहला काम, लंबाई और चाल मिसमैच कर रही है तो पहले इसको मैच करवाइए। लीडर कौन है, लेंथ, उसके हिसाब से सारा काम चलेगा। यहां पर 18 का 6 टाइम्स है, 5 का 6 टाइम्स कितना होगा, 30 मीटर पर सेकेंड, ये होगा 10 मीटर पर सेकेंड। कुछ नहीं करना आपको, आपको टाइम चाहिए। दोनों चीजें समान दिशा में चल रही हैं और आपको मालूम है टाइम का मतलब क्या है, टाइम का मतलब क्या है, distance अपॉन स्पीड, स्पीड या रिलेटिव स्पीड। यहां पर दो चीजें गतिमान है और याद रखिएगा हर उस प्रश्न में, चाहे ट्रेन हो, बस हो, इंसान हो, चाहे कुछ भी क्यों ना हो, अगर दो चीजें गतिमान है तो आप स्पीड नहीं बोलेंगे उसे, आप उसे बोलेंगे रिलेटिव स्पीड। और रिलेटिव स्पीड या तो दोनों चालों का योग होगा या दोनों चालों का अंतर होगा। यहां पर समान दिशा है तो अंतर होना चाहिए, अगर विपरीत दिशा है तो हमेशा योग होना चाहिए। तो यहां मैं बात करूं, लंबाइयां मैं जोड़ूं 300 मीटर प्लस 300 मीटर।
ये तो टोटल Distance की बात रही, और मैं बात करूं आपसे रिलेटिव Speed तो 30 माइनस 10 यानी कि 20, अगर आप 600 में 20 से डिवाइड करेंगे तो आपको समय लगता है 30 सेकंड्स का। तो 30 सेकंड्स के अंदर ऑप्शन नंबर 3, ये दोनों ट्रेन्स, यहां पर यह कहना ज्यादा ठीक होगा ये दो ट्रेन्स एक दूसरे को पार नहीं कर रही है, बल्कि एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को ओवरटेक कर रही है। जनरली यही लैंग्वेज हमें एग्जाम में देखने को भी मिलती है। इसी चीज को हम एक दो एग्जांपल्स के साथ में और देख सकते हैं। जैसे ध्यान दीजिएगा, अगर मैं आपसे बात करूं, एक ट्रेन है जिसकी लंबाई है 400 मीटर, दूसरी ट्रेन है जिसकी लंबाई है 500 मीटर। मैंने ये मानकर चला कि दोनों के बीच में कोई गैप नहीं है, क्योंकि कुछ भी मुझे नहीं कहा गया। अगर दोनों के बीच में कुछ गैप होगा तो वो मुझे बताने की स्थिति में होगा। देखो, अगर मैं यहां बात करूं, सपोज इसका Speed है 90 किलोमीटर पर आवर, 90 किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि इसका Speed है केवल 18 किलोमीटर प्रति घंटा, और दोनों ट्रेन्स इस डायरेक्शन में चल रही हैं। आप ध्यान दीजिएगा, दोनों ट्रेन्स इस दिशा में चल रही हैं, और हमसे पूछा गया कि कितने टाइम में ये पीछे वाली ट्रेन आगे वाली ट्रेन को क्रॉस कर पाएगी। कॉमन सेंस बोलता है कि जो ट्रेन पीछे से आ रही है उसकी गति निश्चित रूप से आगे वाली ट्रेन से ज्यादा होनी ही चाहिए। अगर मान लीजिए इसकी Speed आगे वाली से कम है तो ये कभी भी क्रॉस कर ही नहीं पाएगी, बल्कि दोनों के बीच का अंतर लगातार बढ़ता चला जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, एग्जाम में सिर्फ क्या देखना है, टाइम। कौन सा टाइम? दो ट्रेनों को पार करने का। क्या करना है? लंबाई। लंबाई हमेशा क्या आएगी? दोनों की लंबाइयों का योग। दोनों की लंबाइयों का योग कितना है? 900 मीटर। नीचे क्या आएगी? Speed या रिलेटिव Speed? रिलेटिव Speed वो क्या होगी? उल्टी दिशा है जोड़ दीजिए, सीधी दिशा है घटा दीजिए। क्यों? इसके बारे में हमने बहुत डिटेल में आज ही अभी डिस्कस किया। सेम डायरेक्शन, और मैंने क्या कहा, लीडर कौन बनेगा? लंबाई। लंबाई मीटर में है। सबसे पहले आप चाल को चेंज कीजिए, ये 25 मीटर पर सेकंड और ये 5 मीटर पर सेकंड, दोनों का डिफरेंस अगर हम लेंगे तो 20 से मुझे डिवाइड करना चाहिए, यानी कि 45 सेकंड का टाइम लगेगा इस ट्रेन को आगे वाली ट्रेन को ओवरटेक करने में। अगर यही सेम प्रश्न होता और मैं सिर्फ ये चेंज करता कि ये दोनों ट्रेनें उल्टी दिशा में चल रही हैं, सीधी दिशा में नहीं उल्टी दिशा में, तो क्या होता? लंबाई तो वही बनी रहती सेम की सेम 900 मीटर, लेकिन इस बार ये दोनों ट्रेन्स एक दूसरे को कोऑपरेट करेंगी क्योंकि दिशा उल्टी है, तो रिलेटिव Speed के रूप में इन दोनों की चालों को जोड़ना चाहिए। तो फिर 25 माइनस 5 नहीं, 25 प्लस 5 होता और मैं 30 से डिवाइड करता, और यहां पर कितना टाइम लगता बताइए? 30 सेकंड्स ऑफ टाइम यहां पर निकलना चाहिए। एक छोटी सी बात अगर हम देखें आप ध्यान दीजिएगा, एक एक छोटा सा कंसेप्ट अगर आप पिछली क्लास को उठाएं तो मैंने आपको यह कहा था कि distance, टाइम और Speed, इनमें आपस में एक रिलेशन होता है। इस रिलेशन को हम आने वाले समय में कम से कम 60-70% क्वेश्चंस में यूज करेंगे। एक हल्का सा छोटा सा एग्जांपल देखिएगा, ये दो केस हैं। पहला केस सीधी दिशा, दूसरा केस उल्टी दिशा। दोनों सिचुएशंस में distance कांस्टेंट है। आप देखिए दोनों सिचुएशंस में distance क्या है? कांस्टेंट है, यानी कि distance बराबर है। Distance बराबर होती तो क्या होता है? Distance बराबर होती है तो Speed बढ़ती है तो टाइम घटता है, बल्कि जिस रेशो में Speed और टाइम में से एक चीज बढ़ती है उसी रेशो में दूसरी चीज घटती है। आप देखिए यहां पर आपके पास Speed क्या है? 20, यहां पर Speed क्या है? 30। Speed का रेशो क्या है? दो अनुपात तीन। अगर यहां पर यहां पर दो अनुपात तीन Speed का रेशो होगा, अगर Speed का रेशो दो अनुपात तीन होगा तो यह गारंटी की बात है कि टाइम का रेशो तीन अनुपात दो होना चाहिए। यानी पहले जो टाइम लगता था वो रेशो तीन है और अब जो टाइम लगेगा वो रेशो दो होगा। ये तीन है, इस तीन का वैल्यू कितना है? 45। तीन का वैल्यू 45। रेशो की चाबी हमेशा यह बनती है कि रेशो में एक का मान पता होना चाहिए। हर चैप्टर के कुछ कीवर्ड्स हैं। तीन का मतलब 45 तो एक का मतलब 15 और एक का मतलब 15 तो दो का मतलब क्या होगा बताइए? 30। ऐसे में क्या होगा, बहुत सारी जगहों पर अगर हमें एक चीज पता है तो दूसरी चीज हम सिर्फ रेशो से ही निकाल सकते हैं। उम्मीद है आपको ये चीजें समझ में आई होगी। अगले video में हम लोग बात करेंगे ट्रेन से रिलेटेड कुछ बहुत अच्छे प्रश्न, कुछ अच्छी टाइप्स जिनमें हम रिलेटिव Speed, पोल, प्लेटफॉर्म, इन सब चीजों का इस्तेमाल करके अच्छे प्रश्न करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया, अच्छा लगा, वैल्यूबल है तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें। हमारे रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है।